हलो कैज आप देख रहे हैं कासक चान और मैं हूँ आपके साथ क्रियतिका निखिल पटेल और दलजीत कौर की शादी दस महीने में टूप गई और इन दोनों के रुष्टे का इतना बुरानत होगा किसी नहीं सोचा था परकाईज अब जो है ना हद पार हो गई है इस पूरे मामले में नया अपडेट सामने आया है और ये नया अपडेट आपको भी चौका सकता है क्योंकि निखिल पटेल जो है वो ना अब दलजीत की बेवसी का देख रही है तमाशा दरसल हम सब जानते हैं कि निखिल पटेल की जो पत्मी है दलजीत वो अपने बेटे को लेकर केनिया छोड़कर इंडिया आ गई थी जिसके बाद वो काफी ज़ादा परिशान थी निखिल से मिलना चौहती थी निखिल पर आरोप लगा रही थी तो वही इसी बीच बड़ी अपडेट सामने आई है और यह अपडेट आपको फी चौका सकती है क्योंकि इस अपडेट के मताबिक जो दलजीत कोर है वो ना फूट फूट करोई है क्योंकि निखिल ने अपना समान ले जाने के लिए कहा और जब वो केमिया गई तो वहां पर निखिल ने उन्हें सोसाइटी में नहीं घुसने दिया security का order दिया कि इन्हें अंदर मत आने देना तो वही दलजीत रोती रही गिरगिराती रही पुलस के पास गई अपनी शादी की तस्वीरे दिखाई और बाब जो दसके इन तमाम चीजों के बाद भी दलजीत की सुनवाई नहीं हुई है मामला court में चल रहा है पहली सुनवाई हो चुकी है और कहा जा रहा है कि जो निखिल पटे है उन्होंने दलजीत का कुछ समान जो है कीमती होने लोटाया भी नहीं है जब कि court का order है कि दलजीत को शादी का समान वापस कर देना चाहिए लेकिन वो समान जेवरात गेहने कीमती जो समान है वो अभी भी निखिल के पास भी रखा है और दलजीत फूट-फूट कर रोए जा रही है अपनी किसमत को रो रही है कि आखिर उसके साथ ये क्या हो गया उसने सोचा था कि उसकी दूसरी शादी सपल होगी पर अपसोस ऐसा नहीं हुआ लेकर दलजीत का अगरा कदम क्या होगा इस वीडियो में इतना है